हवाई जहाज में क्यों लगते हैं झटके? हाल ही में स्पाइस जेट बोइंग बी सात सौ सैंतीस विमान की उड़ान एस जी नौ सौ पैंतालीस मुंबई से दुर्गापुर की ओर जा रही थी, जब लैंडिंग के दौरान उसे गंभीर टर्बुलेंस का सामना करना पड़ा, जिसके परिणाम स्वरूप दुर्भाग्य से कुछ यात्रियों को चोटें आईं। दुर्गापुर पहुंचने पर तत्काल चिकित्सा सहायता प्रदान की गई। आइए जानते हैं टर्ब्यूलेन्स क्या होता है, क्यों होता है इत्यादि। टर्ब्यूलेन्स सभी मौसम की घटनाओं में सबसे अप्रत्याशित घटना है। यह हवा की एक अनियमित गति है जो अधिकतर खराब मौसम, आसमानी चक्रवात, तेज हवाओं, तूफान और बारिश की वजह से होता है। इस कारण से हवाई यात्रा में बाधा उत्पन्न हो जाती है। वातावरण में विद्यमान वायु हमेशा गति में रहती है। विमान इस गति का उपयोग उड़ान भरने में सक्षम होने के लिए करते हैं। एक विमान को स्थिर उड़ान भरने के लिए पंखों के ऊपर और नीचे से गुजरने वाले वायु प्रवाह का नियमित होना जरूरी होता है। हालांकि कुछ मौसम की घटनाएं हवा के प्रवाह में अनियमितता पैदा कर सकती हैं और इससे एयर पॉकेट्स बन जाते हैं। इसी कारण टर्ब्यूलेन्स का निर्माण होता है। इसे ऐसे भी समझा जा सकता है कि सतह पर हर जगह हवा एक जैसी नहीं होती है। कहीं वैक्यूम एरिया होता है तो कहीं चक्रवात जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इस कारण से हवाई जहाज में यात्रा के दौरान झटके लगते हैं, जिसे हम टर्ब्यूलेन्स कहते हैं। एक विमान लगभग सात प्रकार के टर्ब्यूलेन्स का सामना करता है। यह मौसम से संबंधित हो सकता है या यह स्पष्ट वायु टर्ब्यूलेन्स, हवा या जेट धाराओं के कारण भी हो सकता है। मौसम संबंधी टर्ब्यूलेन्स में आसमान में बिजली कड़कने और भारी बादल होने के समय विमान में टर्ब्यूलेन्स पैदा होता है। आमतौर पर पायलटों को टर्ब्यूलेन्स से निपटने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, जो उनकी प्रकृति और तीव्रता पर निर्भर करता है। टर्ब्यूलेन्स खतरनाक हो सकता है यदि वे बादल के गरज के साथ जुड़ा हो, क्योंकि उससे विमान के अत्यधिक दबाव या नियंत्रण होने में नुकसान की संभावना होती है। कई अन्य कारक जैसे उचित प्रशिक्षण नहीं होना और मौसम का खराब प्रसार या हवा से संबंधित जानकारी भी टर्ब्यूलेन्स की घटनाओं में बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। हल्का टर्ब्यूलेन्स क्षणिक रूप से ऊंचाई या रवैये में मामूली बदलाव या थोड़ा सा ऊबड़-खाबड़ के कारण होता है। उस समय हवाई जहाज में बैठने वालों को अपनी सीट बेल्ट में हल्का सा खिंचाव महसूस हो सकता है।
मध्यम टर्बुलेंस यह हल्के टर्बुलेंस के ही समान है, लेकिन कुछ अधिक तीव्र होता है। हालांकि विमान को नियंत्रित करने में कोई नुकसान नहीं होता है। उस समय हवाई जहाज में बैठने वालों को अपनी सीट बेल्ट में एक निश्चित तनाव महसूस होगा और असुरक्षित वस्तुओं को हटा दिया जाएगा। गंभीर टर्बुलेंस यह ऊंचाई में आए अचानक से बदलाव के कारण या संकेतित एयर स्पीड में आए बड़े बदलाव के कारण होते हैं। हवाई जहाज क्षण भर के लिए नियंत्रण से बाहर हो सकता है। हवाई जहाज में बैठने वालों को उनकी सीट बेल्ट कसकर बैठना अनिवार्य होता है। अत्यधिक टर्बुलेंस में हवाई जहाज उछल जाता है और इसे नियंत्रित करना असंभव हो जाता है। इससे संरचनात्मक क्षति हो सकती है। चॉप एक प्रकार का टर्बुलेंस है जो तेजी से और कुछ हद तक लयबद्ध ढंग से उबड़-खाबड़ के होने के कारण बनता है। यात्रियों को यात्रा के दौरान हर समय अपनी सीट बेल्ट बांधकर बैठना चाहिए ताकि अप्रत्याशित टर्बुलेंस से होने वाली चोटों को आसानी से रोका जा सके। सुरक्षित रहने के लिए नीचे दिए गए टिप्स को फॉलो किया जा सकता है। फ्लाइट अटेंडेंट को सुने, अपनी उड़ान की शुरुआत में सुरक्षा ब्रीफिंग पर ध्यान दें और सुरक्षा ब्रीफिंग कार्ड पढ़ें। हर समय सीट सीट बेल्ट लगाकर ही बैठें। अगर आपका बच्चा दो साल से कम उम्र का है तो स्वीकृत चाइल्ड सेफ्टी सीट या डिवाइस का इस्तेमाल करें।